Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल हलवाई स्टाइल ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आज की ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। पकौड़े हम घर में बनाते ही रहते हैं, लेकिन अक्सर ये शिकायत रहती है कि वो हलवाई जैसे नहीं बनते या बहुत ज़्यादा ऑयली बन जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं बहुत सारे ऐसे टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ताकि आप हलवाई जैसा ब्रेड पकौड़ा घर में बहुत ही आसानी से बना पाएँ। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि रेसिपी आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए फिर बिना देरी किए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी। दोस्तों, रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो चलिए सबसे पहले हम ब्रेड पकौड़ा के लिए आलू की स्टफिंग तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने छः सात मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं और आलू को हम इस तरह से हाथों से थोड़ा सा तोड़ लेंगे। आप चाहें तो ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट भी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम सूखे मसाले मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बाउल ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर। सभी मसालों को मिक्स कर लीजिए और यहाँ पर आलू मसाला के लिए सूखा मसाला हमने पहले ही तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम ब्रेड पकौड़ा के लिए चटपटा आलू मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हमने गैस के ऊपर पैन को रख लिया है और गैस का फ्लेम लो कर लीजिए और अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल और जैसे ही तेल गर्म हो जाता है हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा और जीरा को लगातार चलाते हुए भून लेंगे। जीरा हल्का सा ब्राउन हो जाए, हम इसे इतना भून लेते हैं। तो चलिए जीरा ब्राउन हो गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच क्रश किया हुआ अदरक और हरी मिर्च। तो दो तीन हरी मिर्च मैंने ली थी और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने क्रश कर लिया था वो यहाँ पर डाल देंगे और इसे भी लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे भून लेंगे। तो अब हम जो मसाले हमने मिक्स करके रखे थे, सूखे मसाले, वो आप यहाँ पर डाल दीजिए और मसालों को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिए ताकि मसाले बिल्कुल भी ना जलें। तो लो फ्लेम पे हम कुछ सेकंड के लिए इन्हें चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए मसाला भून चुका है तो अब हम इसमें उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और साथ ही इस मसाले को चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा टीस्पून चाट मसाला। दोस्तों, अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह पे आमचूर पाउडर डाल सकते हैं। तो डालने के बाद अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए और दोस्तों, अब हम इसे थोड़ा सा मैश करेंगे। तो मैं इसे मैश करने के लिए यहाँ पर पोटैटो मैशर ले रही हूँ, इससे हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे।
आप चाहें तो आलू को पहले से ग्रेट करके ले सकते हैं। तो मैं इसे पटैटो मैशर से ही मैश कर रही हूँ। तो हम इसे अच्छे से इस तरह से मैश कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम आलू की स्टफिंग ब्रेड के अंदर करेंगे तो वो बहुत आसानी से हो जाएगी, बिल्कुल भी आलू बाहर नहीं निकलेंगे। तो आप इन्हें अच्छे से मैश कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पर हमने आलू अच्छे से मैश कर लिए हैं और यहाँ पर आलू मसाला जो है, चटपटा आलू मसाला बिल्कुल तैयार है। तो इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसको मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे किसी बर्तन में निकाल सकते हैं। तो चलिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और अब हम ब्रेड पकौड़ा के लिए हरी चटनी तैयार करेंगे। तो इसे साइड में रख देते हैं। अब हम तीखी हरी चटनी तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हमने तीन चार हरी मिर्च ली है, सात आठ कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इन्हें ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। दोस्तों, अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो लहसुन को स्किप कर सकते हैं। तो अब हम इसमें धनिया डाल देंगे। धनिया को हमने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों, मैं धनिया की डंडियाँ साथ ही ले रही हूँ, आप चाहें तो सिर्फ धनिया के पत्ते ले सकते हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच दही। अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एक नींबू का रस डाल सकते हैं। और अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। चटनी को अच्छे से पीसने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच मैंने पानी डाल दिया है। दोस्तों, पानी ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो चटनी पतली हो जाएगी। तो ढक्कन लगाकर इसे पीस लेते हैं। चटनी को हमने पीस लिया है और यहाँ पर हरी तीखी चटनी ब्रेड पकौड़ा के लिए बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम इसे साइड में रखते हैं और अब हम ब्रेड पकौड़ा के लिए बेसन का घोल तैयार करेंगे। बेसन का बैटर बनाने के लिए यहाँ पर हमने दो कप बेसन लिया है। तो चलिए इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और अब हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे आप खाने वाला सोडा या फिर मीठा सोडा भी कहते हैं, वो डाल देंगे। दोस्तों, हलवाई इसे ज़रूर डालते हैं और इसको डालने से क्या होता है वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। तो अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को आप हाथों से क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो चलिए सारे मसाले डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार करेंगे। तो पानी को थोड़ा-थोड़ा करके डालिए ताकि इसके अंदर गुठलियाँ बिल्कुल भी ना बने। तो इसीलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और दोस्तों, जो घोल इसका हमें तैयार करना है वो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा पतला होगा तो क्या होगा कि ब्रेड के ऊपर अच्छे से कोट नहीं हो पाएगा और अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा तो सिर्फ बेसन का ही टेस्ट आएगा। तो देखिए, पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे ताकि गुठलियाँ बिल्कुल भी ना बने।
तो चलिए अब मैं आपको बताऊंगी कि हलवाई इसमें बेकिंग सोडा क्यों ऐड करते हैं। हमने भी इसमें बेकिंग सोडा ऐड किया है। दोस्तों बेकिंग सोडा ऐड करने से क्या होता है कि जब हम बैटर के अंदर बेकिंग सोडा ऐड करते हैं बेसन के अंदर, तो जब हम इसे फेंटेंगे तो इसके अंदर हवा भर जाएगी, ये बहुत ज़्यादा लाइट हो जाएगा, हल्का हो जाएगा। और जब आप इस घोल से ब्रेड को कोट करेंगे और तेल में तलेंगे तो ब्रेड जो है वो बिल्कुल भी तेल में नीचे जाकर नहीं बैठते हैं, तो वो ऊपर ही तैरते रहेंगे, तो वो पकौड़े बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते हैं। बहुत ही अच्छे हलवाई स्टाइल पकौड़े तैयार होंगे। तो देखिए हमने इसका बैटर तैयार कर लिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो बेकिंग सोडा डालने के बाद आपको इसे पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फेंटना है। तो चलिए यहाँ पर बेसन का घोल बनकर बिल्कुल तैयार है। ना तो ये बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। और दोस्तों अब आप में से कुछ फ्रेंड्स पूछेंगे कि अगर हम इसमें बेकिंग सोडा ऐड ना करें तो, तो दोस्तों पकौड़े तो फिर भी बन जाएंगे, लेकिन वो थोड़े से ऑयली बनते हैं। अगर आप हलवाई स्टाइल bread पकौड़ा बनाना चाहते हैं तो आपको इसमें थोड़ा सा बैटर में बेकिंग सोडा ऐड करना पड़ेगा। तो चलिए अब यहाँ पर हमने ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए कुछ ब्रेड की स्लाइसेस लिए हैं। तो जो हरी चटनी हमने तैयार की थी उस हरी चटनी को आप यहाँ पर इस तरह से लगा दीजिए। दोस्तों हरी चटनी ब्रेड के ऊपर इस तरह से लगाने से क्या होगा कि अगर आप ब्रेड पकौड़ा बनने के बाद साथ में अगर चटनी या सॉस नहीं लेना चाहते हैं तब भी ये पकौड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो दूसरे स्लाइस के ऊपर हम यहाँ पर लगाएंगे टमाटो केचप। आप चाहें तो ब्रेड के ऊपर सिर्फ हरी चटनी या फिर टमाटो केचप लगा सकते हैं। तो चलिए हमने दोनों चटनियाँ इस तरह से लगा दी हैं ब्रेड के ऊपर। और अब हम जो हमने आलू मसाला तैयार किया है वो आलू मसाला आप इस तरह से इसके ऊपर लगा दीजिए, जो आलू की स्टफिंग हमने तैयार की थी। आप चाहें तो हाथों से भी लगा सकते हैं। तो चलिए अब हम ब्रेड स्लाइस को इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे, हाथों से हल्का सा प्रेस कर दीजिए। तो चलिए अब हम बाकी के ब्रेड के अंदर भी आलू की स्टफिंग इसी तरह से कर लेंगे और इसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो चलिए अब ये तलने के लिए बिल्कुल तैयार हैं और अब हम इन्हें बेसन के घोल के अंदर डिप करके बस तलेंगे। तो चलिए इन्हें किस तरह से आपको बेसन के घोल के अंदर कोट करना है वो देख लेते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको बस इसे कोट करना है बेसन के अंदर अच्छे से और बस तेल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। तो चलिए यहाँ पर तेल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। मीडियम फ्लेम पे हमने तेल को गर्म कर लिया है। बस आपको इसके अंदर इस तरह से ब्रेड पकौड़ा जो है वो डाल देने हैं और मीडियम फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। और दोस्तों आपने देखा कि जब हमने ब्रेड पकौड़ा को तेल के अंदर डाला तो वो बिल्कुल भी नीचे जाकर नहीं बैठा है, वो ऊपर ही तैर रहा है। दोस्तों बेसन का घोल जब हमने तैयार किया था तो उसमें थोड़ा सा हमने बेकिंग सोडा डाल दिया था। बेकिंग सोडा डालने से क्या हो गया कि जब हमने उसे फेंटा तो उसके अंदर हवा भर गई और बेसन का घोल जो था वो काफ़ी लाइट हो गया, हल्का हो गया। और जब हमने इस तरह से पकौड़ों को तला तेल के अंदर तो वो ऊपर ही तैर रहे हैं, बिल्कुल भी तेल में नीचे जाकर नहीं बैठे हैं। तो ये पकौड़े बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेंगे। तो बिल्कुल हलवाई स्टाइल पकौड़े आप घर में इस तरह से बना पाएंगे। तो इन्हें क्रिस्पी होने तक हम फ्राई करेंगे। तो देखिए मैं चम्मच के साथ भी इन्हें तेल के अंदर प्रेस कर रही हूँ, लेकिन ये फिर भी ऊपर ही तैर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए इस तरह से घर में ब्रेड पकौड़ा बनाएंगे तो आप जब ब्रेड पकौड़ा बनाएंगे तो वो ऐसे ही बनकर तैयार होंगे। तो चलिए हमने इन्हें फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। तो चलिए बाकी के ब्रेड पकौड़ा भी हम इसी तरह से तलकर तैयार कर लेंगे। और बेसन का घोल जो हमने बनाया था वो एकदम परफेक्ट था, तभी ये ब्रेड के ऊपर अच्छे से कोट हुआ है। तो चलिए अब बाकी के ब्रेड पकोड़ा भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। दोस्तों मिर्ची वड़ा की रेसिपी आप लोगों के साथ मैंने पहले ही शेयर की हुई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए सारे पकौड़े इसी तरह से तलकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि पकौड़े किस तरह से तैयार हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी ब्रेड पकौड़ा हमने घर में तैयार कर लिया है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल। तो ये देखिए जो हमने हरी चटनी और लाल चटनी इसके अंदर लगाई थी, तो उससे क्या है कि आपको किसी सॉस की ज़रूरत नहीं है साथ में। अगर आप नहीं लेना चाहते हैं तो आप इन्हें ऐसे ही इंजॉय कीजिए। तो देखिए सारे ब्रेड पकौड़ा बनकर बिल्कुल तैयार हैं और मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। आपको रेसिपी पसंद आई है, वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली के साथ। तो देखिए आप चाहें तो सिर्फ चाट मसाला ऊपर से इस तरह से डाल दीजिए और बिना किसी भी चटनी के आप इन्हें ऐसे ही इंजॉय कीजिए। अगर ऐसी और आसान रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं दोस्तों एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.